हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोग का KAVINDRA BHAIYA चैनल में। तो आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास दस का सामाजिक विज्ञान, जिसमें प्रथम विश्व युद्ध के बारे में मैं आज बताने जा रहा हूं। तो देखिए, प्रथम विश्व युद्ध का के मतलब कारण और उसमें जो जो घटनाएं हुई सभी को आज जानेंगे। तो देखिए, बिल्कुल फास्ट ट्रैक रिवीजन में एकदम देखेंगे। देखिए, प्रथम विश्व युद्ध, पहला क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ? तो प्रथम विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ बताना है। तो देखिए, इसका आंसर है, प्रथम विश्व युद्ध आरंभ 28 जुलाई 1914 को हुआ था। मतलब कि प्रथम युद्ध की शुरुआत 28 जुलाई 1914 को हुआ था। दूसरा क्वेश्चन देखिए, प्रथम विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ था? शुरू तो हुआ था 28 जुलाई 1914 को, लेकिन समाप्त कब हुआ था? तो देखिए, समाप्त हुआ था प्रथम विश्व युद्ध 11 नवंबर 1918 को समाप्त हो गया था। प्रथम विश्व युद्ध 11 नवंबर 1918 को समाप्त हो गया था। ठीक है, आगे देखते हैं क्वेश्चन, तीन नंबर क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध का तत्कालीन कारण क्या था? कारण बताना है। तो देखिए, कारण बताते हैं इसका क्या कारण था कि प्रथम विश्व युद्ध हुआ। तो देखिए, प्रथम विश्व युद्ध का तत्कालीन कारण यह था कि 28 जून 1914 को ऑस्ट्रिया व हंगरी के युवराज, देखिएगा ध्यान से, युवराज फर्निडे फर्डिनेंड, ठीक है, फर्डिनेंड और उसकी पत्नी की हत्या होना था। यह हत्याकांड सेराजेवो हत्याकांड के नाम से प्रसिद्ध है। मतलब कि उसी दिन उन लोगों का 28 जून 1914 को ऑस्ट्रिया व हंगरी के युवराज फर्डिनेंड और उनकी पत्नी का हत्या हो गया था। ठीक है, इसी कारण वो मतलब कि युद्ध छिड़ गया था और उसी युद्ध का नाम दिया गया, मतलब कि वो जो हत्याकांड हुआ था उसी का नाम दिया गया सेराजेवो हत्याकांड। ठीक है, याद रखिएगा, सेराजेवो हत्याकांड। आगे देखते हैं, चार नंबर जो क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध के दो कारणों का उल्लेख कीजिए। प्रथम विश्व युद्ध के दो कारणों का उल्लेख करना है। तो देखिए, प्रथम विश्व युद्ध के दो कारण प्रमुख निम्नलिखित है। देखिए, पहला है, उग्र राष्ट्रीयता की भावना ने यूरोपीय देशों के मध्य ईर्ष्या व द्वेष को बढ़ावा दिया। ठीक है, और दूसरा है, आर्थिक कारणों से साम्राज्यवाद साम्राज्यवाद की भावना को बढ़ावा मिला। ठीक है, तो आप लोग कारण में ये दो कारण लिख सकते हैं। आगे देखते हैं पांच नंबर क्वेश्चन, प्रथम विश्व युद्ध के दो प्रमुख परिणाम बताइए। प्रथम विश्व युद्ध के दो परिणाम बताना है। तो देखिए, पहला परिणाम है राजनीतिक परिणाम। ठीक है, राजनीतिक परिणाम देखिए इसमें क्या है, जर्मनी, फिनलैंड, पोलैंड, टर्की आदि देश, अनेक देशों में गणतांत्रिक शासन की स्थापना हो गई थी। ठीक है, राजनीतिक परिणाम का मतलब जर्मनी, फिनलैंड, पोलैंड, टर्की आदि देशों, अनेक देशों में गणतांत्रिक शासन की व्यवस्था मतलब की स्थापना हो गई थी। ठीक है, और दूसरा परिणाम था आर्थिक परिणाम, देखिए आर्थिक परिणाम क्या था? जन धन के भारी विनाश के कारण विश्व व्यापारी आर्थिक मंदी फैल गई। जन धन के भारी विनाश के कारण विश्व व्यापारी आर्थिक मंदी बढ़ गई, ठीक है, कारण में ये दे सकते हैं। अगला है क्वेश्चन, पेरिस शांति सम्मेलन वर्ष उन्नीस सौ में, उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था, का अध्यक्ष कौन था? पेरिस शांति सम्मेलन जब हुआ था तो वहाँ का अध्यक्ष कौन था, तो वही बताना है। तो देखिए पेरिस शांति सम्मेलन वर्ष 1919 का अध्यक्ष क्लीमेसो था, क्लीमेसो, याद रखिएगा क्लीमेसो, ठीक है। आगे देखिए अगला जो है, प्रथम विश्व युद्ध क्यों सभी युद्धों से भिन्न था, मतलब कि वो क्यों अलग था? प्रथम विश्व युद्ध सभी युद्धों से क्यों वो अलग था? तो देखिए क्यों अलग था, देखिए इसमें पॉइंट बाय पॉइंट है तो आप लोग हर पॉइंट को देखिएगा, ठीक है। प्रथम विश्व युद्ध अपने पूर्ववर्ती युद्धों में सबसे लंबा, भयानक, भीषण था, मतलब कि सबसे खतरनाक युद्ध था वो, ठीक है। आगे देखिए, प्रथम विश्व युद्ध की तरह से पूर्व नियोजित व संगठित युद्ध था। प्रथम विश्व युद्ध पूरी तरह से पूर्व नियोजित व संगठित देश था, मतलब कि संगठित युद्ध था, ठीक है। आगे देखिए अगला पॉइंट है, प्रथम विश्व युद्ध पूर्ववर्ती युद्ध की तुलना में आधुनिक अस्त्र शस्त्रों का उपयोग किया गया था, उसमें सब अस्त्र शस्त्र भी लगाए गए थे युद्ध में, ठीक है। आगे देखिए अगला है, इस युद्ध में न केवल सैनिक बल्कि बड़ी संख्या में आम जनता भी मारी गई। सबसे खास बात तो यही है कि इस युद्ध में न केवल सैनिक बल्कि बड़ी संख्या में आम जनता भी मारी गई, ठीक है। ये थे इनके कुछ प्रभाव, ठीक है, युद्ध के प्रभाव थे ये। आगे देखिए प्रथम विश्व युद्ध के परिणाम, देखिए परिणाम क्या हुआ, युद्ध तो हो गया लेकिन उसका परिणाम क्या आया, देखिए क्या आता है। प्रथम विश्व युद्ध में जन धन का भारी विनाश हुआ, ये पहले ही बता चुका हूं मैं कि प्रथम युद्ध जब हुआ तो उससे जन धन में भारी गिरावट आ गई। और देखिए मतलब कि दूसरा पॉइंट है, जर्मनी, पोलैंड, टर्की आदि अनेक देशों में गणतांत्रिक शासन की स्थापना हुई, ठीक है। जर्मनी, पोलैंड, टर्की आदि अनेक देशों में गणतांत्रिक शासन की स्थापना हुई, ठीक है। आगे देखिए अगला पॉइंट है, प्रथम विश्व युद्ध ने यूरोप में तानाशाही की प्रवृत्ति को प्रोत्साहित किया, मतलब कि वहाँ गुंडागर्दी ज़्यादा बढ़ गई। प्रथम विश्व युद्ध ने यूरोप में तानाशाही की प्रवृत्ति को प्रोत्साहित किया, ठीक है। अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट देखिए, भविष्य में युद्ध रोकने के लिए वर्ष 1920, याद रखिएगा 1920 में अंतर्राष्ट्रीय संस्था League of Nations, League of Nations की स्थापना हो गई कि भविष्य में कभी युद्ध ना हो, अगर युद्ध हो तो उसको समझाया जाए, समझौता किया जाए। उसी के लिए एक संगठन बनाया गया जिसका नाम था लीग ऑफ नेशंस, ठीक है। 1920 में ये संगठन बनाया गया था, ठीक है। तो याद रखिएगा आप लोग। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए KAVINDRA BHAIYA चैनल। धन्यवाद।